मुख्यमंत्री Nitish kumar आज अपना वादा निभाने जा रहे हैं। दरअसल वो मिथिलांचल के दो दिवसीय दौरे पर जा रहे हैं। वो गुरुवार को दरभंगा एवं शुक्रवार को मधुबनी जिले के कई योजनाओं का कार्यारंभ करेंगे। उपचुनाव में JDU की शानदार जीत के लिए मुख्यमंत्री कुशेश्वर स्थान की जनता के प्रति आभार व्यक्त करेंगे। उन्होंने चुनावी सभाओं में जनता से वादा किया था कि जीत के बाद उनसे मिलने आएंगे। इसी कारण मुख्यमंत्री गुरुवार को सबसे पहले कुशेश्वर स्थान जाएंगे। वहां लोक संवाद का आयोजन किया गया है, इसमें सीएम भी शामिल होंगे। उपचुनाव के समय स्थानीय नागरिकों ने जल जमाव की समस्या को प्रमुखता से उठाया था। ये जानकारी जल संसाधन एवं सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय झा ने दी। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री जल निकासी से जुड़ी कुछ योजनाओं का कार्यारंभ करेंगे। इसके बाद दरभंगा के एम्स में निर्माण की समीक्षा करेंगे। कार्यक्रम के अनुसार मुख्यमंत्री शुक्रवार को मधुबनी जिला के जयनगर पर कमला पर बराज एवं तटबंधों पर 80 किलोमीटर सड़क निर्माण का कार्यारंभ करेंगे। ये मिथिलांचल के लिए बड़ी सौगात साबित होगी। बराज से जहां सिंचाई सुविधाओं का विस्तार होगा, तटबंध पर बनने वाली सड़कें यातायात के लिए विकल्प साधन है। अलावा तटबंधों की मजबूती में मददगार होगी। बता दें कि JDU के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा गुरुवार से जिले का दौरा करेंगे। पहले चरण में सहरसा, मधेपुरा और सुपौल जाएंगे। जिले में पार्टी की जिला कार्यकारिणी की बैठक में शामिल होंगे। आम लोगों के साथ ही उनका संवाद होगा। कुशवाहा ने बताया कि पिछले विधानसभा चुनाव में जो नतीजे आए उससे पार्टी ने चुनौती के रूप में लिया है। संगठन को मजबूत और धारदार बनाने के लिए उनका यह कार्यक्रम चल रहा है। संगठन की निचली इकाई के लोगों से मिलेंगे, उनकी भावनाओं के अनुरूप संगठन को मजबूत करेंगे।